कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा 14 जनवरी को मणिपुर से शुरू होने वाली है। देश के सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक मुद्दों पर केंद्र पर केंद्रित ये यात्रा रहेगी। पार्टी प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे ने शनिवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह तमाम जानकारियाँ दी हैं। उन्होंने भारत जोड़ो न्याय यात्रा का लोगो और टैगलाइन न्याय का हक मिलने तक भी लॉन्च किया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि पीएम मोदी नई नई जगह जाकर फोटो शूट कराते हैं, लेकिन वो मणिपुर जाकर लोगों को समझा नहीं सकते हैं। मोदी जरूरतमंदों के बीच क्यों नहीं गए हैं? बीते शीतकालीन सत्र में विपक्षी सांसदों के निलंबन पर खड़गे ने कहा कि जो सांसद शांत थे उनके खिलाफ भी कार्रवाई की गई। विपक्षी पार्टियों को संसद में अपनी बात रखने का मौका नहीं मिला है। कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि मणिपुर में एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना घटी, लेकिन पीएम मोदी वहाँ जाने के बजाय बीच पर चले गए, स्विमिंग करते हुए फोटो सेशन कराया, निर्माणाधीन राम मंदिर पर फोटो खिंचाने चले गए या केरल और मुंबई चले गए। वह सभी जगह जा रहे हैं। आप भगवान के दर्शन की तरह सभी जगह उनकी तस्वीरें देख सकते हैं, लेकिन वह मणिपुर क्यों नहीं गए?
हम एक बहुत बड़ा भारत जोड़ो न्याय यात्रा 14 तारीख को शुरू करने वाले हैं और राहुल गांधी जी के नेतृत्व में ये भारत जोड़ो न्याय यात्रा मणिपुर इम्फाल से शुरू होगी और नागालैंड, आसाम, अरुणाचल प्रदेश होते हुए ये देश के 15 राज्यों से जुड़ जाएगी। ऐसा गुजरते मुंबई तक हम पहुँच जाएँगे। 110 जिलों से होते हुए ये यात्रा 100 लोकसभा सीटें और तीन सौ सैंतीस विधानसभा सीटें कवर करेगी। करीब 6700 किलोमीटर दूरी तय करके ये यात्रा मुंबई में समाप्त होगी।